हेलो दोस्तों स्वागत है आपका एक बार फिर से आपके पसंदिदा यूट्यूब चैनल एक कंप्यूटर एजूकरिशन में मैं आसिफ खान आपका दोस्त एक बार फिर से लेकर आए हूं माньकुसाफट पावर पॉइंट के बहुत है उसी के वेस्पे बनाके लेका हूँ जिसके अंदर आपको बहुत सारी चीजे मिलेंगी जैसे की ऑनिमेशन या उसका रिकोर्ड रियर्सल करने का जो भी ऑप्शन होते हैं और उनकी सेटिंग किस तरह से की जाती है या हमने अगन कर रहें तो सामने वाले को कहां से slides present करनी है या कहां से उसको शो करानी है यह हमें चुनिन स्लाइड्स को ही शो कराना है तो हम उनको किस तरह से दिखा सकते आज मैं आपके लिए वीडियो बना लेकर आये हूँ चलिए फिर बिना किसिे देरी के यह चलते हैं यह जैसे कि आपने देखा होगा कि रिसेंट विडियो में हमने इन सब्सक्राइब जब और इस वाली जो है हमारे प्रियू में कृप्ष्स भी जितने भी एफ़ेक्ट से लगाई हैं सबसे पहला ओप्षन है इसका क्या रोल है कि जितने भी ओप्षन हमने अब तक जैसमें ज छोटकट है हमारे पास में एफभाइब घिक है जो एक हम इसमों फ्रेयों करते हैं तो यह हम ऌरे जितनी भी है जितनी आलते हैं वह सार्ड की सारी क्या हो त्याल चल जाती है, automatic auto preview होने लगती है तो यह आप देख रहे होंगे, यह जितनी भी animation है यह इनके design है, कि हम अपनी animation को या अपनी slide को किस तरह से इसमें effect डाल सकते हैं वो सारे का सारा इसमें यहां आपको मिल जाएगा यह अलग-अलग तरीके के effect हैं, जो यहां पर show किये हूँ है आपको add effect करने की ज़रूरत नहीं है, आप यहां से भी उसमें changes कर सकते हैं ठीक है, add animation, यह सारे के सारे animation हैं अगर आप इसके according भी चलाना चाहते हैं, यह अपनी तरह से भी बनाना चाहते हैं तो अब भी आप यहां से बना सकते हैं, जैसे कि shape है यह इस तरीके से बन जाई animation pen में, जैसे भी आपके पास में यह है जितने भी आपने shape लगाई हैं, एक animation, मतलब एक slide के अंदर यह हमारी एक continue वाली system जो है, यह पूरा एक slide का portion है और इस slide में हम जितने भी animation लगाते हैं, जितने भी effect डालते हैं, तो यह उसका panel होता है, तो आप उस एक slide को यहां पर use करके देख सकते हैं, कि इसमें हमने कौन-कौन से slide यूज़ की है, जैसे हम यहां पर click करते हैं वापस, यह trigger, trigger आपने कभ यूज़ करना है, मतलब किस shape क यहां पर पुचानी है, या पहले पुचानी है, बाद में पुचानी है, वो सारी चीज़े आप यह mouse click, यह देख रहे होगे, आप आ रहा है, own mouse click को, जो shape आपने mouse click के साथ चलानी है, आप उसे तुरंद दबा दो, वो यहां पर चल जाएगी mouse click के साथ, पर animation printer, जो animation आपने यहां पर डाली है, वही आप animation यहां डालना चाहते हैं, तो जिस तरह के का option, यह format painter होता है, ऐसे ही यह हमारा animation painter भी same work करता है, ठीक है, इसके बाद यह आ जाता है, यहां पर start वाला option, जो हम animation अपनी slides के अंदर डालते हैं, उनको हम click के recording चलाना चाहते हैं, या with previews, मतलब जो भी हम animation डालते हैं, वो hand-to-hand preview हो जानी चाहिए, या थोड़ जिर रुकने के बाद या उसको मतलब last में होनी चाहिए, तो उसके लिए हम यहां पर select कर लेंगे, on mouse click, ठीक है, और duration, की slide की कितनी duration होनी चाहिए, फिर delay मतलब एक slide से दूसरी, मतलब एक effect जो हमने डाला है, उस effect से दूसरी effect तक जाने के लिए कितना time delay होना चाहिए, मतलब कितनी second लगनी चाहिए, minute लगनी चाहिए, तो जिस तरह से हम यहां पर देखते हैं, हम click कर देंगे, तो यह तुरंती दूसरी वाली slide चल जाती है, तो ऐसे कितना slide में time लगना चाहिए, एक slide से दूसरी slide में जाने के लिए, वो यहां पर change कर सक हमने एक साथ, एक ही पैनल के अंदर हैं हमारे पास, अब कौन सी slide को या कौन सी animation को आपने first पर पुचाना है, कौन सी animation को second पर पुचाना है, उसके लिए हम इस वाले portion का use करेंगे, ठीक है, उसके बाद आ जाते हम slides ओपने, next option पर, यह हमारा, जितना भी slide बनाई है हमने, उ बहुत ही most important topic होता है, slides हो PowerPoint के अंदर, मैंने last video में भी यह बताया था, कि यह वाला rehearsal timing, इसको बहुत अच्छे से use होना चाहिए, और यह वाले option भी है, use करने के लिए, तो सबसे पहले option क्या है हमारा, from beginning, मतलब कोई भी हम अगर slide बनाई है, हमने 4, 5, 10, 20, तो आप कहां से उस को सुरू करना चाहते हैं, तो आप जैसी F5 प्रेस करोगे, तो सुरू से ही यह preview होना सुरू कर देगी, उसके बाद में from current slide, जैसे कि आपने fourth slide कर वा आप, और आपने यहीं से ही preview करना है, आपने first preview नहीं दिखाना, तो आप current slide से इस्तमाल कर सकते हैं, तो आपका यह चीज होगे, तो current slide से preview आपका हो जाएगा, इन चीजों का भी ध्यान रखना है, जैसे यह option आपके सामने आते रहेंगे, आप इनको use करते रहेगा, उसके बाद में आ जाता है, present online, आपके पास में यह वाली slides हैं हमारी, और इनको online present करना है, तो आप यहां से भी कर सकते हैं, लेक custom row, यह कौन सी slide आपने पहले पुछानी है, मतलब आपके यहां पर इस वाली को चलाना चाहरे हो, तो ओके करके जब आप इसको show कराऊगे, तो सिर्फ वही slide show होंगी, जो हमें show करानी है, बाकी और नहीं होंगी, बाकी अगर F5 से आप दबाऊगे, तो वो तो सारी की सारी continue चलते रहेंगे, फिर है setup slide show, अब यहां पर आपने setup करना है slide का, जो हमारा rehearsal करते हैं, उसको किस तरह से use करेंगे, क्योंकि इसके लिए recording का होना हमारे पास में बहुत जरूरी है, सबसे पहले कि हम इसको individual पर रखेंगे, या फिर full screen पर रखेंगे, वह आप यहां देख सकते हैं, इसके option है show वाले, फिर कब से लेके, मतलब कि slides का जो rehearsal होना है, वो कौन-कौन से slide का होना है, अगर आपने custom सुरू है, तो आप यहां से, इसको custom जो slide setup किया है, वो आप यहां से कर सकते हैं, custom में जाके, जो आपने custom में add कर दिया होगा, वो यहां से चालो जाएगे, बा slides हैं, वो सारी की सारी यहां पर show हो जाएगे, फिर आप के पास में अगर multiple monitor है, तो आप उसको यहां पर जैसे primary, हमारा primary कौन सा है, यही वाला, अगर कोई दूसरा भी monitor होता है, तो यहां पर उस monitor का नाम show हो जाएगा, कि यह वाली slides हमें, इस monitor पर show करानी है, ठीक है, उसके बाद में किसी slide को अगर अपने hide करना है, तो आप इसको hide slide कर दीजेगा, यह खक में जाएगे, फिर आता है option, rehearsal timing का, जो यह वाली slides है, आप इसमें देख सकते हैं, कि आपने इस topic को लेके, जैसे यहां पर आप देख रहे होंगे, यह वाला option चालू है, इस topic को लेके आपने कितनी देर बोलना है, या क्या चीज इसके बारे में समझानी है, कितने समय के बारे में यह खत्म हो जाएगा, तो इस चीज को आप देख सकते हो, आप समझा भी सकते हो, यह एक यहां पर option खुल जाता है, ठीक है, इसका आप use कर सकते हैं, यह बहुत ही एक अच्छा option है, आ आप इसके बारे में record करके अराम से बोल सकते हैं, फिर इसके बारे में इसको आप close कर दीजिएगा, ठीक है, और इसको discard कर दीजिएगा, यह save भी हो जाता है, ठीक है, फिर रिकोर्ड स्लाइड सो, कहां से slide record करना है आपने, जैसे कि यही चीज आपने record करना है, आपका यह स इसके बारे में कुछ समझाना है, what is the case study, क्या है, तो आप इसके बारे में बता सकते है, full name क्या है, full name लिखना है, तो आप बता सकते है, यह erase भी किया जा सकता है, तो कोई इसमें इतना बड़ा issue नहीं है, ठीक है, लेकिन है बहुत काम की चीजिए है, आप इसको फिर से close कर दीजिएगा, play narration, record narration, यह हमारा, preview वाला option है, ठीक है, इन उप्शन, यह बहुत ही अच्छे options होते हैं, जब भी हम किसी भी presentation के बारे में किसी को बताते हैं, तो आप देखिएगा इनको बहुत जरूर, ठीक है सब, इसके बाद में आ जाता है, review, का क्या काम होता है, यह वाल Spelling के अंदर, हमारी जैसे भी बहुत सारी चीज़ें ऐसी होते हैं, कई बारी, Spelling गल्थ हो जाते हैं, तो उनको ठीक करने का काम करता है, Spelling and Grammar, Shortcase की वह यह है, F7, कोई चीज सर्च करनी है, तो आप इसके यहां से भी कर सकते हैं, ट्रेजर्स पे, अशेसिबिलिटी जो चेक करनी होती है, वह आप यहां से कर सकते हैं, ट्रेजर्स प्रेजर्स प्रेजर्स कर सकते हैं, कोई अगर स्मार्ट लुक अप, मैरा ओफ था मैने अन कर लिया, तो जो भी हमारा यहां पर PPT का टॉपिक है, उस टॉपिक को हम Google से मैच करा सकते हैं, उसका यहां होता है, जो भी आपका है टॉपिक है, अगर आप इस पर क्लिक करोगे, तो जी उसके रिगार्डिंग ही आपको एक इमेज शो करा देगा, टॉपिक शो करा देगा, या फिर उसके रिगार्डिंग को यहां आरे help का अगर आपका कंप्यूटर इंटरनेट से कन सब्सक्राइब कराना है किसी भी लेंग्वेज को कह से लिए यहां पर है फुल नेम इसको डिडेक्ट कर राना है हमने तो किस तरह से लिख तरह से कौन कौन सी हहं हैं मेरे पास में कौन सि लेंग्गेज का प्रफ्रेंस देना है उसके बात कमेंड्स k वाली र्ल करनी है मैं को कमेंट्स को डिलीट करनी है या हमारी जो कमेंट्स हैं बहुत सारे उनको करने है या फिर ने जितने कमन्ट है उनको शो कराने शो कराने एक स्वेक्शन का यूज करके खरेंगे कृण इसमें क्या होता है कि हम ऐसा पैन का यूज कर लेते हैं इसका हम White Pan की जगा लाइट पैन की जगा इसका हम यूज करते हैं इसके बाद में इसको हम क्लाउज कर देते हैं या फिर कोई इंक हाइड करनी होती है तो इसका हम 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 इसक तो हमने जितनी भी है अपनी यह रीडिंग लियाउट में नहीं करा देते हैं इसको एंड शो करा देते हैं नॉर्मल में आ जाओ अपने मौड में फिर स्लाइड मास्टर यहां पर सोग जाता है कि हमने बीच में कुई स्लाइड एड करनी है नहीं करनी इस एरिये में कैसे करेंगे तो यह सारा काम कौन करता है यह करता है हमारा स्लाइड मास्टर इसके बाद हैंग आउट मास्टर इस चोटी चोटी चीजी इसमें बाट दे जाते हैं नॉट्स मास्टर किसी चीज का हमने नॉट्स बनाना है तो यहां से यूज कर सकते हैं उसके बाद में यह जूम फिट टू विंडो यह सारे ओप्शन क्या होता हैं यह सारे कि सारे आपने मिले होंगे माइक्रसोफ्ट वर्ड में ग्रे स्केल ब्लैक इंवाइट अपनी स्लाइड्स को दूमने किस मोड में कनवर्ट करना है वह सारे चीजें हमें यहां पर मिल जाएंगे यहां हमारी इस स्लाइड्स का नियू विंडो जनरेट करना है तो भी हम कर सकते हैं अरेंजोल मोग स्प्लीट स्विच विंडोज मैक्रोज यह सारे उप्शन हमने रिसेंट वीडियो में आपको समझा दी इसका डिस्क्रप्शन में मैं आपको लिंक दे दूंगा एक चीज मैक्रो कीबॉर्ड की किज की एक्तिविटी को रिकोर्ड करता है तो अगर किसी प्रकार की किसी कमी कमी आपको यहां पर मिलीती है तो आप हमको उसको बता सकते हैं और विंग जल्द ही सुरू करने वाले हैं टैली एक सोफ्ट्वेर जो अकांटिंग का सब्सक्राइब करना जिदि आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल न भूले एंड इंस्टा एंड फेस्बुक के पेजिस को भी आप फॉलो जरूर कीजिएगा उस पर भी हमारी छोटी-छोटी सी क्लिप्स आपको मिलती रहेंगी वह बहुत ह एक मिनिट की सोर्स होती है लेकिन बहुत ही काम के लिए होती है चोटी चीजें और बड़ा धमागा मिलता है उसमें तो बने रहे हैगा हमारे यूट्यूब चैनल इटाइक कम्प्यूटर एजूकेशन के साथ धन्यवाद